नमस्कार, मैं ओमदेव। आज हम हैं दिल्ली में, हमारे साथ हैं डॉक्टर जितेंद्र कुमार जी। जितेंद्र कुमार जी, देश में दो लोग बहुत प्रसिद्ध हो गए हैं। एक तो पीएम मोदी जी हैं जो खुद चाय बेचते थे, और एक चाय वाले और आ गए हैं प्रकाश में नागपुर के डौली चाय वाला, जिसके यहाँ बिल गेट्स ने चाय पिए वहाँ जाकर। क्या सोचते हैं इस बारे में आप?
पीएम साहब की चाय किसी ने आज तक नहीं पी। पीएम साहब की केवल पीएम साहब ने बोला है कि मैं चाय बेचता था, चाय बेचता था और मैं प्रधानमंत्री बन गया चाय की वजह से। लेकिन जो डॉली वाला है, जो डॉली है, डॉली सिंह जो है वो चाय बेचता है नागपुर में, और उसकी चाय पूरी दुनिया में मशहूर है, पूरी दुनिया के लोग उसकी चाय पीते हैं। और जिस तरीक़ा से पूरी दुनिया में रिच आदमी जो कभी नंबर वन हुआ करते थे, बिल गेट्स, जो बहुत बड़े एक सोशलिस्ट भी हैं, ठीक है, और पूरी दुनिया उनको जानती है, पूरा ब्रह्मांड में उनकी पहचान है, ठीक है। और जिस तरीके से वहाँ पे उन्होंने उनकी चाय के वो फ़ैन हुए और नागपुर में जाके डॉली सिंह की चाय पी है, और वो डॉली एक jatav समुदाय के साथ है, बाहर से है, वो एक ऐसी है, ऐसी है, एक वो दलित है, और जिस दलित के हाथ की चाय पी के उन्होंने मस्त हुए और पूरी दुनिया से कहा है कि देखिए ये चाय वाला है, ये असली चाय वाला लड़का है और अपनी मेहनत से इसने पूरी पहचान बनाई है और मैं भी इसका फ़ैन हूँ। तो उससे एक मैसेज जाता है कि देश में जो एक छुआछूत है, आज भी आज़ादी के सत्तर साल बाद भी जो लोग गंदी मानसिकता से इस देश में जी रहे हैं, जो आज भी आज भी कहीं उनके हाथ का पानी नहीं पीते, जो आज भी उनके हाथ का खाना फेंक देते हैं, उनके पास में बैठना पसंद नहीं करते, और एक जितना बड़ा दुनिया का रिच आदमी आता है, चाय पी के जाता है उसके हाथ की और कहता है, पूरी दुनिया में मैसेज देता है, आइए इंडिया मोस्ट वेलकम है। एक ऐसी लड़का, एक jatav, एक महार लड़का, एक दलित लड़का इंडिया में है जो चाय बेचता है, रियल चाय बेचता है, उसकी चाय में पूरे भारत का दर्शन होता है। तो हम सल्यूट करते हैं, हम हम सल्यूट करते हैं बिल गेट्स को भी और डॉली सिंह को भी कि डॉली सिंह ने हमें गौरव का ये अनुभव दिया कि चाय बेच के भी हम अपना फेम नेम कमा सकते हैं।
लेकिन हमारे देश में जो सरकारी स्कूल चल रहे हैं, वहाँ पर जो जो भोजन माता होती है उत्तर प्रदेश या उत्तराखंड में या गुजरात में, वहाँ दलित रसोइये का बना हाथ का खाना छोटे छोटे बच्चे नहीं खाते। उनके अंदर तो जातिवाद का जहर भरा हुआ है, छुआछूत बहुत ज़्यादा है। लेकिन दुनिया के इतने अमीर आदमी ने यहाँ पे चाय पी ली दलित के हाथ से बनी हुई।
देखिए ये जो गंदगी है ना, ये हमारे देश में ही है। ये छुआछूत की जो बीमारी है, ये कुछ मानसिक, कुछ गंदे मानसिकता लोग हैं, बहुत गंदी मानसिकता रखते हैं। आज़ादी के बाद भी कुछ मुट्ठी भर लोग हैं, बहुत सारे लोग अच्छे भी हैं, मुट्ठी भर लोग हैं जिनके दिमाग आज भी सड़े हुए हैं। उन उन बच्चों को किसने बताया? मैंने भी देखा बहुत सारी घटना यूपी में हुई है, उत्तराखंड में हुई है, राजस्थान में हुई है और दिल्ली में भी एक, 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 एक मतलब घटना हुई थी। उन बच्चों को किसने बताया? जातिवाद का जहर उन बच्चों के दिमाग में किसने घोला? उनके माँ बापों ने, उनके पेरेंट्सों ने। पेरेंट्स ने बताया कि वो उसके हाथ का आप मतलब खाना नहीं खाएंगे। देखिए ये उन लोगों के मुंह पे तमाचा है बिल गेट्स का, उन्होंने तमाचा मारा है जो ऐसे लोग हैं जिनके हाथ का वो खाना नहीं खाते, जो कहते हैं जी ये जो जो भोजन माता है मतलब दलित परिवार से आती है और हम इसके, हम इसके खाने का बायकाट करते हैं। और बिल गेट्स ने ये तमाचा मारा है कि मानवता जो है वो सबसे ऊपर है।
लेकिन हमारे देश में जो कंपनियां हैं जो खाना परोसती हैं या खाना डिलीवरी करती हैं, जैसे जोमाटो हो गया या और बहुत सारी कंपनियां हैं, वहाँ जब खाना मंगवाते हैं हमारे देश में लोग, लखनऊ की घटना है, कोई आदमी छोटी जाति से संबंधित वो आदमी खाना लेकर गया किसी के फ्लैट पर, तो उसके हाथ से खाना नहीं, नहीं लिया, उसके साथ में मारपीट की गई। यहाँ वेटर और जो खाना डिलीवरी करने वाले लोग हैं उनके साथ में तो जातिवादी घटना हो जाती है।
तुच्छ लोग हैं ऐसे जातिवादी, वो बहुत घटिया मानसिकता के लोग हैं और बहुत कम लोग हैं ऐसे। देखिए हमारे देश में कितने होटल हैं, भरे पड़े हैं, वहाँ कौन खाना बना रहा है, वेटर कौन है, कौन बर्तन साफ रहा है, किसी को नहीं पता, किसी को मतलब भी नहीं है। खाना खाता है, बिल देता है, चला जाता है। ये हॉस्पिटल में जब ये लोग जाते हैं ना, ऐसे मानसिकता के लोग, ये डॉक्टर किस जाति का है, नर्स किस जाति की है, वार्ड बॉय किस जाति का है, दवाई वाला किस जाति का, उनको नहीं मालूम, उनको करना भी नहीं है, क्योंकि उनको अपनी जान बचानी होती है। ये जो रेलवे में बैठते हैं, बराबर में किस जाति का बैठा हुआ है, किस धर्म का बैठा हुआ है, इनको नहीं मालूम, इनको और ये पता भी नहीं करना चाहेंगे। ये केवल केवल वहीं पे जहाँ पे एक, एक ना एक मतलब बहुत माइंड सेट कर लेते हैं ये लोग कि हमें स्कूल में करना है, हमें एक मतलब पर्टिकुलर पे करना है, वरना इनकी औकात नहीं है ये हॉस्पिटल में जाके ये कह दें वहाँ पे कि मुझे अपनी ही जाति वाले का ब्लड चाहिए, मुझे ब्लड जब दे दो तो अपनी जाति वालों, वरना मैं मरना पसंद करूंगा। इनकी औकात नहीं है जब ये रोड पे चलते हैं कि रोड किसने बनाया है। अगर इनको ये मालूम करना है कि रोड किसने बनाया है तो मालूम कर लें, ये, ये लोग चलेंगे ही नहीं। ये केवल गंदी मानसिकता लोग, बहुत कम लोग हैं और ये ऐसे लोगों की कोई वैल्यू नहीं होती है।
देश में कहीं कहीं पर अभी दलितों के लिए जो है अलग चाय के बर्तन होते हैं, उनको दूसरे बर्तन में चाय दी जाती है, दूसरे बर्तन में खाना दिया जाता है। बड़े बड़े शहरों में भी तो ऐसा जातिवाद झेल रहे हैं लोग बाग।
मैं फिर कह रहा हूँ, ऐसे लोग बहुत कम है, गंदी मानसिकता के लोग बहुत कम हैं और वो बहुत जल्दी बदलेंगे, क्योंकि जो लोग हैं ना, लोग अब जो ना समझदार हो गए, लोग पढ़ रहे हैं, लोग जान रहे हैं, इन चीज़ से ऊब गए हैं, जातिवाद से लोग परेशान हैं, जातिवादों का दंश बहुत बुरा होता है। तो जो, जो सोशल एक्टिविस्ट हैं, जो सामाजिक कार्यकर्ता हैं, बड़ी मेहनत कर रहे हैं और, और कहीं ना कहीं सरकार का भी प्रेशर है, सरकार भी कहीं ना कहीं, चाहे किसी भी स्टेट की सरकार हो, वो खुली छूट नहीं देती है, या कुछ ही लोग होते हैं जो मतलब इस तरह की हरकत करते हैं और उसका घोर घोर विरोध करते हैं ऐसे लोगों का।
हमारे देश में जब जब चुनाव आते हैं तो जो नेता हैं वो दलितों के घर में खाना खाने चले जाते हैं, लेकिन ऐसी भी सूचनाएं मिलती हैं कि नेता खाना जो वहाँ खाए दलित के घर में होटल से मंगवाया था, दलित के हाथ का तो खाना खाते ही नहीं है वो। लेकिन बिल गेट्स जो आए, दुनिया के सबसे अमीर आदमी, उन्होंने खुद जो है दलित के हाथ की चाय पी है।
हमारे देश में जो नेता है ना, ये जो, जो पॉलिटिशियन है, सो कॉल जो ड्रामा करते हैं, ये तो केवल जातिवाद को बढ़ावा दे रहे हैं। ये बर्तन जो होते हैं बाहर के होते हैं, खाना बाहर का होता है, सब कुछ बाहर का होता है, घर उसका होता है। हम ये कहते हैं आपको अगर जातिवाद ख़त्म करना है, उसको वोट आप केवल दलितों से प्रेम करते हो तो आप अपने घर बुलाइए, अपना बिस्तर दीजिए, अपने बर्तन दीजिए, अपना, अपना रसोईया दीजिए और अपने हाथों से उसकी, उसकी थाली में बैठ के खाना खाइए। तब हम, तब लगेगा कि आप इस देश में जातिवाद को मतलब ख़त्म करना चाहते हैं और दलितों से प्रेम करते हैं। और मैं तो उन दलितों से भी कहता हूँ, अगर कोई नेता आपके घर पे खाना खाने के लिए आता है उसको मना कर दीजिए, क्योंकि आप बहुत गरीब हो, आप तो खुद ही पाँच किलो राशन ले रहे हो फ्री का, आप सीधा बोलो हम तुम्हारे घर आएंगे, हम तुम्हारे घर, आप अपने घर पे हमें अपने हाथों से खाना खिलाइए, हम तब मानेंगे कि आप वास्तव में दलितों से प्रेम करते हो।
एमबीए चाय वाले हुए हैं, बीटेक पानीपुरी वाली हुई है एक लड़की जो थार में आती है, गोलगप्पे उतारती है, फिर जो है वो गोलगप्पे बेचती है। लेकिन जो डोली चाय वाला है वो सड़क पर भी ठेला लगाता है, उसके पास ये कोई ऐसा तामझाम नहीं है, वो बिल्कुल दिखता है उसका सब कुछ। लेकिन कुछ लोग फैशनेबल ये काम कर रहे हैं, बीटेक चाय वाली या एमबीए जो पानी पूरी वाला। लेकिन क्या कितना अंतर देखते हैं दलित की चाय की दुकान में और ये जो अमीर जो लोग होते हैं थार जो गोलगप्पे वाली लड़कियां होती हैं?
देखिए, हमारे जितने भी दलित भाई, हमारे यहाँ कोई बनावट नहीं होती है, हम मेहनत कश लोग हैं, ईमानदार लोग हैं, हम जो दिखाएंगे रियल दिखाएंगे। देखिए, हम ही लोगों ने पहाड़ काट के रास्ता बनाया है। हमारे जो, जो मांझी साहब थे ना, दशरथ मांझी, पहाड़ काटा, सदियों पुराना पहाड़ काटा, रास्ता बनाया, दुनिया उस रास्ते पे चलती है। और मांझी साहब जब तक ये भारत रहेगा लोग सैल्यूट करते रहेंगे। ऐसे ही डॉली चाय वाला है, ये नेचुरल लोग हैं, बनावट कुछ भी नहीं है। और नेचुरल लोग बहुत ऊपर जाते हैं। हमारे यहाँ जो भी हुए हैं, जितने भी हमारे संत भी हुए, सब नेचुरल हुए हैं, बनावट नहीं है और रूट लेवल पर काम किया है। ज़मीनी हकीकत क्या उन्हें मालूम रहती है और उसी से उसकी पहचान होती है। और वो आज जो है ना बहुत ऊपर है, दुनिया जानती है डॉली चाय वाले को। इनको बीटेक में ये तो फेल है, ये सब दो चार दिन में लोग ऐसे लोगों को भूल जाते हैं, लेकिन डॉली चाय वाले जैसे लोग कभी नहीं भूल देंगे।
लेकिन डोली चाय वाले की जाति खोदी जा रही है इंटरनेट पर अब लगातार।
बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। लोग चलो इंटरेस्ट तो दिया उसमें। अगर बिल गेट्स जी ने चाय पिया उनके हाथों से, उनके ठेले पे खड़े होके और सेल्फी ली है, वो सेल्फी लेके गए और वहाँ पे उनका प्रचार हो रहा है, अच्छी बात है, खोजे, शर्म के डूब मरेंगे। जो जाति खोद रहे हैं उनको मालूम चलेगा कि अरे इसको चाय वाला कहते हैं, असली चाय वाला ये है जिसने दुनिया के सबसे अमीर आदमी को अपने हाथों से चाय पिलाई और देश का नाम रोशन किया।
अंबानी के बेटे की शादी में जो रिहाना आई है, सुपरस्टार है, दुनिया की नंबर वन गायिका रही है वो, तो वो आती हैं तो वो भी गरीबों से मिलती हैं, वो कोई छुआछूत नहीं करती हैं, भेदभाव नहीं करती हैं। जो हमारे यहाँ के सेलिब्रिटीज हैं या नेता हैं वो किसी गली मोहल्ले के आदमी आदमी से आसानी से नहीं मिलते हैं। जो बाहर की सेलिब्रिटीज आती हैं उनमें क्या भेदभाव आपको नजर आता है? जिस तरह से हमारे यहाँ लोग जो भेदभाव करते हैं, स्टार भेदभाव करते हैं।
नहीं नहीं नहीं, देखिए बाहर का कल्चर अलग है, बाहर छुआछूत नहीं है। बाहर वो चीज़ें थी, वो काले गोरों का था, वो ख़त्म हो गया, वो अमेरिका ने ख़त्म कर दिया, साउथ अफ्रीका में ख़त्म हो गया, वो चीज़ बहुत आगे निकल गई। वो
नीता अंबानी हाथ नहीं मिलाती है महिला से, वो गले मिल रही है रिहाना।
वो रिहाना में फ़र्क है ना, रिहाना में फ़र्क है क्योंकि बाहर की है, ठीक है, वो बाहर की है, वो फ़र्क है। देखिए रिहाना सत्तर करोड़ रुपए लेके आई है, शादी में जितने भी सेलिब्रिटी थी सारे चेक लेके गए, ठीक है। कोई झाड़ू लगा रहा है, कोई भिंडी की सब्जी बांट रहा है, कोई नीचे बैठा हुआ है, कोई ढोल बजा रहा है, कोई, कोई डांस दिखा रहा है, सबने पैसा लिया है। अंबानी साहब ने सबको पैसा दिया, सत्तर करोड़ रुपए। जिस देश में अस्सी करोड़ भूखे हों, सरकार ने गरीब घोषित कर दिए हों, अस्सी करोड़ लोगों को रोज़ आप अनाज दे रहे हो और उस देश में सत्तर करोड़ रुपए आप दस मिनट के डांस के लिए खर्च कर देते हो, तो मानसिकता सो, सोचिए आप, अगर उस पैसे को आप देश की अर्थव्यवस्था में लगाते, गरीब गरीबों के लिए गरीबी दूर करने में लगाते, तो मुझे लगता है कि अंबानी साहब बहुत बढ़िया आदमी है, बहुत ग्रेट आदमी है। लेकिन आपने एक ठुमके के लिए एक, एक नाचने वाले को सत्तर करोड़ दे देते हैं और आप जो है देश के बारे में नहीं सोचते।